Snapchat को लॉगिन कर रहे हैं और आपको इस तरीके से जो एरर है इसको फेस करना पड़ रहा है। C fourteen A service unavailable, learn more here. इस तरीके से लॉगिन करते टाइम आपको ये इशू हो रहा है, तो कैसे इसे सोल्व करना है, या फिर c14a सीरीज का कोई भी एरर हो सकता है जिसमें सी सिक्सटीन ए हो सकता है या ई टी सी, कुछ भी लॉगिन करते टाइम अगर ये एरर आपको देखने को मिलता है तो कैसे सोल्व करना है। तो देखिए यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से वीडियो को देखना, जिससे कि मैं आपको जो भी समझा रहा हूँ वो आप अच्छे से समझ सकें। तो देखिए इसको सोल्व करने का बहुत ही आसान सा तरीका है। सबसे पहले आपको क्या करना है उसे आप समझिए। जो आपका मोबाइल है उसमें आपको प्ले स्टोर ओपन कर देना है, उस सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है Snapchat. अगर आपके Snapchat ऐप में कोई अपडेट आया हुआ है तो इसे आप अपडेट कर लीजिए। उसके बाद बाहर निकलिए जब आपकी ऐप अपडेट हो जाए। उसके बाद जो आपकी Snapchat है उस पर एक सेकंड के लिए दबा के रखेंगे और यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करेंगे या फिर ऐप इन्फो लिखा हुआ मिल सकता है, इस पे क्लिक करें। जैसे आप इस पे क्लिक कर देते हैं तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा फोर्स स्टॉप, देख सकते हैं कहीं पे भी हो सकता है ये, इस पेज पे कहीं पे भी मिल सकता है फोर्स स्टॉप, इस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको क्लियर डेटा करके एक ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्लियर कैच करना है, क्लियर डेटा नहीं करना, क्लियर कैच करना है। उसके बाद एक ऑप्शन और होता है डाटा यूजेज करके होता है, इस पे क्लिक करें और यहाँ पे एक ऑप्शन होता है बैकग्राउंड डाटा, इस पे क्लिक कर दें। इसको एक बार आपको बंद करना है और वापस में चालू कर देना है, ठीक है। अनेबल डिसेबल करना है, मतलब डिसेबल करके वापस अनेबल करना है। उसके बाद बाहर निकलना है। अब आपको क्या करना है, या तो आपका मोबाइल को जो है थर्टी सेकंड्स के लिए फ्लाइट मोड पे डाल देना है, अपने मोबाइल को आप थर्टी सेकंड्स के लिए फ्लाइट मोड पे डाल देंगे, या आप अपने मोबाइल को रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। उसके बाद आप Snapchat को ओपन करेंगे तो आपको ये जो c14a का जो एरर देखने को मिल रहा था ये नहीं मिलेगा और आपका Snapchat इजीली ओपन हो जाएगा। तो आई होप इस वीडियो में दी गई जानकारी आप अच्छे से समझ गए होंगे।